माप संबंधित सवाल Measurement related word problems आज हम सीखेंगे कि रोज़मर्रा के कार्यों का हल माप के प्रयोग से कैसे करते हैं।
अरे वाह, आम! दादू, एक आम खा लूँ?
खा लेना, लेकिन पहले मेरी मदद करोगी?
हाँ दादू।
यह सारे आम हमें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के यहाँ भेजने हैं। पहले इन आमों को इन बक्सों में डालना है।
हमें कितने बक्से चाहिए होंगे दादू?
कुल कितने आम हैं? जोड़ो तो सही।
मैं करके बताती हूँ। पंद्रह और सत्रह हुए बत्तीस। बत्तीस और बाईस हुए चौवन। और चौवन और अठारह हुए बहत्तर। कुल बहत्तर आम हैं।
बहुत अच्छे। अब इन बक्सों में आम रखेंगे।
दादू, एक बक्से में कितने आम आएँगे?
एक बक्से में एक दर्जन आम।
यानी कि एक बक्से में बारह आम आएँगे।
तो बहत्तर आम कितने बक्सों में आ पाएँगे?
मैं दिखाऊँ? बहत्तर को विभाजित किया बारह से, तो ये हो गए छः, यानी कि छः बक्से।
ओहो,
क्या हुआ दादू?
हमें दस जगह आम भेजने हैं और बारह के हिसाब से केवल छह बक्से बनते हैं।
दादू, छोटे बक्से नहीं हैं क्या?
है ना? बहुत अच्छा आइडिया है गुड्डी। अगर दस बक्से करने हैं तो हर बक्से में कितने आम होंगे?
फिर बहत्तर को दस से विभाजित करेंगे।
आप चाहें तो वीडियो को रोककर इस सवाल का हल खुद करने की कोशिश करें, फिर अपना जवाब वीडियो में बताए गए जवाब के साथ जांच लें।
इसका परिणाम हुआ सात।
हम्म, कुछ आम बच जाएँगे ना?
हाँ दादू, दो आम बच जाएँगे।
यह बहुत बढ़िया हो गया। छोटे बक्सों में सात आम आराम से आ जाएँगे।
और यह बाकी दो आम?
यह तुम्हारे लिए।
थैंक यू दादू।
आम खाने से पहले एक सवाल और। इन दस बक्सों को मेरी गाड़ी की डिक्की में रखना है। बक्से की ऊंचाई है पंद्रह सेंटीमीटर और डिक्की की ऊंचाई है एक मीटर। तो यह बताओ कि एक के ऊपर एक कितने बक्से रखने होंगे?
यह मीटर और सेंटीमीटर क्या होते हैं?
यह मापने की इकाइयां हैं। यह देखो, यह एक सेंटीमीटर है
कितना छोटा!
और यह एक मीटर है।
यह तो काफी बड़ा है।
हाँ, एक मीटर मतलब सौ सेंटीमीटर।
तो डिक्की की ऊंचाई हुई एक मीटर यानी कि सौ सेंटीमीटर।
हाँ, तो बताओ कितने बक्से एक के ऊपर एक आ सकते हैं?
इसके लिए सौ को विभाजित करेंगे पंद्रह से।
आप चाहें तो वीडियो को रोककर इस सवाल का हल खुद करने की कोशिश करें, फिर अपना जवाब वीडियो में बताए गए जवाब के साथ जांच लें।
इसका परिणाम हुआ छह और दस सेंटीमीटर बच गए, यानी छह बक्से एक के ऊपर एक रखे जा सकते हैं।
चलो अच्छा है, हमें दस बक्से रखने हैं, तो एक तरफ पांच बक्से एक के ऊपर एक आ जाएंगे और काफी जगह बच जाएगी। इसी तरह दूसरी तरफ भी पांच बक्से एक के ऊपर एक आ जाएंगे।
पाँच और पाँच हो गए पूरे दस बक्से।
आज हमने क्या सीखा? माप के प्रयोग से रोजमर्रा के सवालों को हल किया जा सकता है। यह माप कई चीजों पर आधारित हो सकती है। हमने लंबाई की इकाई जैसे मीटर एवं सेंटीमीटर पर आधारित सवालों के हल निकालने की विधि देखी। धन्यवाद।